शुक्र वाक्पति सुधाकरात्मजई केंद्र कोण सहितई द्वितीय गई सो उच्च मित्र भवनेशु वाक्पतौ वीर्यगे सती सरस्वती रीति। नमस्कार, जय माता की। आप सबका स्वागत है हमारे इस चैनल पे, जिसमें आज हम विशेष रूप से एक राजयोग के विषय में चर्चा करेंगे। आज हम जानेंगे कि जितने भी मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं या जो अपनी वाणी से, अपनी विद्या से, अपने ज्ञान के माध्यम से धनार्जन कर रहे हैं, प्रसिद्धि को प्राप्त कर रहे हैं, उनकी कुंडली में कौन सा वो विशेष योग अक्सर देखने को मिल जाता है? सरस्वती योग। आज की हमारी चर्चा इसी मुख्य विषय पर होने वाली है। आप नाम से ही इस योग की महत्ता समझ सकते हैं कि जहाँ सरस्वती होती है वहीं माँ लक्ष्मी का भी आगमन अपने आप हो जाता है। तो आज का जो हमारा मुख्य विषय रहेगा वो रहेगा सरस्वती योग से जुड़ा हुआ कि ये कैसे बनता है और किन स्थितियों में इसका क्या फल हमें देखने को मिलता है। उससे पहले अब जिन विषयों पर हमारी आज से चर्चा होने वाली है वो सब आप ही के ही कमेंट से लिए जा रहे हैं। पहले सरस्वती योग, लक्ष्मी योग और विशेष जिस पर कमेंट आजकल आने लगा है केमद्रुम योग। और अक्सर मैंने देखा है कि लोग इस योग को लेकर काफ़ी परेशान रहते हैं। मेंटली इस योग का बहुत बड़ा असर आजकल देखने को मिलता है, तो हम इस विषय में भी जानेंगे और ये श्रृंखला काफ़ी ही आनंदवर्धक और ज्ञानवर्धक होने वाली है, तो आप लोग इससे जुड़े रहिएगा। और आज से रेगुलरिटी में आपको वीडियोस देखने को मिलेंगी। मैं प्रयास करूंगा कि रेगुलर आपके पास एक वीडियो ज़रूर पहुंचा पाऊं और आप लोग भी सपोर्ट करिएगा जिससे ये वीडियोस आगे भी लोगों तक पहुंचती रहें और जो लोग भी इस विद्या में इंटरेस्ट रखते हैं उन तक ये ज़रूर पहुंचे। तो आइए आज के अपने विशेष योग पर चर्चा करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कुंडली ली है। इस कुंडली में आप देखेंगे मीन लगन की एक कुंडली बनती है जिसमें लगन में ही बृहस्पति, शुक्र और बुध आपको दिख जाएंगे। तो असल में सरस्वती योग बनता कैसे है पहले ये जान लेते हैं, फिर इस कुंडली के आधार पर उसे समझने का एक प्रयास करेंगे। आइए, शास्त्र कहता है शुक्र वाकपति सुधाकर आत्मजयी। शुक्र आप सब जानते ही हैं, वाकपति कहते हैं बृहस्पति को, और सुधाकर आत्मजयी, सुधाकर कहते हैं चंद्रमा को, जो सुधाकर के आत्मज हैं अर्थात बुध। तो यहाँ पर ही शास्त्र ने किन तीन मुख्य ग्रहों की चर्चा की है। शास्त्र कहता है कि शुक्र, बृहस्पति और बुध। शुक्र वाकपति सुधाकर आत्मजयी केंद्र कोण सहित ही द्वितीय गई। शुक्र, बृहस्पति और बुध केंद्र में, त्रिकोण में और द्वितीय गई, दूसरे भाव में बैठे हों। और उसके बाद क्या कहा, सो उच्च मित्र भवनेशु, या तो अपने उच्च में बैठे हों, अपने मित्र के घर में बैठे हुए हों, अब आपको पता ही है बृहस्पति की उच्च की राशि कर्क होती है, बुध की उच्च की राशि कन्या होती है और शुक्र की उच्च की राशि मीन होती है। या तो अपनी उच्च राशियों में बैठे हों, केंद्र में, त्रिकोण में या दूसरे भाव में। केंद्र कहते हैं एक, चार, सात, दस भावों को और त्रिकोण कहते हैं लगम, पंचम और नवम भाव को, और दूसरा भाव आप सब जानते ही हैं। इन भावों में अगर शुक्र, बृहस्पति और बुध आपको बैठे दिख रहे हैं, बलवान अवस्था में दिख रहे हैं, उच्च के दिख रहे हैं, अपने मित्र के घर में दिख रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में आपकी कुंडली में सरस्वती योग का निर्माण होता है। और सरस्वती योग बनने से आपको किन किन क्षेत्रों में विशेष लाभ होगा, लेकिन एक यहाँ पर विशेष शर्त है कि वीर्य गई अर्थात बलवान अवस्था में होने चाहिए। अगर कमजोर अवस्था में है तो जो मैं अब आपको फल बताने वाला हूँ उसमें कहीं ना कहीं कमी आ जाती है। जैसे अगर बहुत बलवान है तो आप वो मोटिवेशनल स्पीकर बन सकते हैं कि जिसकी चर्चा हर जगह हो, लेकिन अगर उनकी बलवत्ता कम है तो आप किसी स्कूल में आप लेक्चर दे सकते हैं इस विषय में। तो ये उस लेवल के अनुसार कम और ज़्यादा होते रहते हैं। अब सरस्वती योग में आपको विशेषकर आर्ट्स से जुड़ी हुई चीज़ें दिख जाएंगी। जैसे जिन भी लोगों की कुंडलियों में ये योग होता है वो कहीं ना कहीं काव्य से जुड़े हुए हो सकते हैं। काव्य के क्षेत्र में उनका बहुत नाम देखा गया है। श्री रविंद्रनाथ टैगोर जी को ले लीजिए, रामकृष्ण परमहंस जी को ले लीजिए या श्री वल्लभाचार्य को ले लीजिए, उन सभी की कुंडलियों में आपको सरस्वती योग दिख जाएगा। और ये जो कुंडली मैंने आपको दिखाई है ये श्री रामकृष्ण परमहंस जी की कुंडली है। उनकी कुंडली में आपको ये योग साफ-साफ नजर आएगा। मीन लगन की कुंडली है, लगन में ही बृहस्पति अपनी राशि के बैठे हैं, शुक्र उच्च के बैठे हैं, लेकिन यहाँ पर एक स्थिति ये है कि बुध वहाँ नीच के हो जाते हैं। लेकिन शास्त्र ने नीच के होने के लिए कुछ नहीं कहा है। शास्त्र का कहना है कि बलवान अवस्था में होना चाहिए। तो वहाँ पर बुध जो हैं वो बलवान अवस्था में हैं और उनका नीचत्व भी भंग हो रहा है। तो आगे आने वाली वीडियोस में मैं आपको नीच भंग के बारे में भी बताऊंगा कि किस तरह से नीच भंग हो जाता है और उसका क्या हमें लाभ मिलता है। तो जो सरस्वती योग है इसमें आपको मैथमेटिशियंस, एक से बढ़कर एक गणितज्ञ आपको देखने को मिल जाएंगे, एक से बढ़कर एक काव्य शास्त्री आपको मिल जाएंगे। लता मंगेशकर जी की कुंडली में भी ये योग था। सिंगिंग के क्षेत्र में ऐसे लोगों का बहुत नाम देखने में आया है। और जितने भी विद्या से जुड़े हुए क्षेत्र हैं, जैसे अकाउंट्स हो गया, जहाँ कैलकुलेशन हो, ज्योतिष हो गया, इन क्षेत्रों में इस योग की सहायता से व्यक्ति को बहुत लाभ होता है। तो आप भी अपनी कुंडली में देखिएगा, अगर ये योग है तो आप भी इन क्षेत्रों में विशेष लाभ और विशेष उन्नति प्राप्त कर सकते हैं। और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इस योग में अभी तक आपको किन किन चीज़ों की प्राप्ति हुई। आज के लिए बस इतना ही। आने वाली वीडियोस में हम लक्ष्मी योग के विषय में चर्चा करेंगे कि लक्ष्मी योग कुंडली में कैसे बनता है और इसके बनने से हमारे जीवन में किन किन क्षेत्रों में हमें लाभ होता है। तब तक के लिए बने रहें हमारे साथ हमारे इस चैनल पे। जय माता की।